हमारे साथ बात करने के लिए दानापुर के आरजेडी के विधायक Ritlal Yadav हैं, जिन्होंने आज Shahabuddin के बेटे ओसामा से मुलाकात की है सिवान जाकर। अ, सर, आज आपने Shahabuddin के बेटे ओसामा से बात की है, कहीं ना कहीं हौसला अफजाई की है, क्या कुछ बातें हुई है आपके ओसामा के बीच?
हाँ, बातें हुई है, व्यक्तिगत तौर पर बात हुई है, हमारी व्यक्तिगत पहचान था।
हम्म, तो मतलब ओसामा जो हैं वो क्या कुछ कह रहे थे मतलब?
काफी दुखी हैं,
हम्म।
टूट चुके हैं,
हम्म।
लेकिन जो उनके पिताजी का स्वाभिमान था, जीने का तरीका था, रहन सहन था,
हम्म।
कुछ न कुछ प्रेरणा ये भी लिए हैं उनसे।
हम्म।
और बातों बात के दरमियान में यही पता चलता है कि जितने भी चर्चाएं मीडिया के माध्यम से आ रही है, खबरें आ रही हैं उभर करके, वो सारे के सारे खबर गलत है। उनका कहना यही है कि जो मेरे पिताजी के द्वारा विरासत में छोड़ करके गए हैं और दिया गया है, उनसे हम प्रेरणा लिए हैं। हम जहां थे उसी जगह पे हैं और उसी जगह पे हम रहेंगे। कितना हो लोग चर्चा कर ले, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
लेकिन Shahabuddin के समर्थकों द्वारा ये आरोप लगाया जा रहा है कि जब Shahabuddin की निधन हो गया उसके बाद आरजेडी का कोई बड़ा नेता ओसामा के साथ मौजूद नहीं था, वो अस्पताल के चक्कर काट रहे थे, अपने पिता का पार्थिव शरीर जो है वो सिवान लाना चाहते थे, लेकिन कोई भी आरजेडी का बड़ा नेता उनके साथ नहीं था। इस दुख की घड़ी में कहीं ना कहीं आरजेडी ने साथ छोड़ दिया था, ये आरोप लगाए लगातार सोशल मीडिया पे लगाए जा रहे हैं।
इन सारे विषय, इन सारी बातों पे चर्चा हुई उनसे।
हम्म।
हम गए थे अपने व्यक्तिगत कारण से, व्यक्तिगत लगाव से, बल्कि ये नहीं कि पार्टी के द्वारा हमको भेजा गया था, लेकिन पार्टी के हम सिपाही हैं, तो जो चर्चा होगी हमसे, उस चर्चा को लोगों के बीच में लाना मेरा धर्म है, मेरा कर्तव्य है।
हम्म। हम्म।
इन सारी बातों पे चर्चा हुई। उनके कहने के अनुसार राजद सुप्रीमो माननीय लालू, लालू प्रसाद जी भी उनसे बात किए हैं, तेजस्वी बाबू भी बात किए हैं, सांसद मीसा भारती भी बात की है उनसे।
हम्म।
उस दुख के घड़ी में जहां भी इनको जरूरत महसूस हो रहा था उन लोगों ने पूछा और उन लोगों ने तत्परता भी दिखाई।
हम्म।
भले उन लोगों के माध्यम से काम ना हो या हो, प्रभावकारी शब्द का कोई अधिकारी बात माना कोई नहीं माना, ये हो सकता है, ये बात को भी रियलाइज करते हैं कि भाई सरकार तो उनकी थी नहीं यहाँ पे,
हम्म। हम्म। हम्म।
वो तो अभी विपक्ष में है, ना दिल्ली में सरकार है, ना केंद्र में सरकार है, ना bihar राज्य में सरकार है।
हम्म। हम्म।
उन्होंने संपर्क किया हमसे, प्रयास किया कि इन्हें किसी तरह का कोई तकलीफ ना हो, हर तरह का सुविधा मिले, लेकिन अधिकारी के द्वारा हमको सुविधा दिया नहीं गया। इनमें इसमें उनका क्या गलती है?
हम्म। लेकिन तो कहें कि ओसामा जो है वो तेजस्वी और Lalu Yadav से बिल्कुल नाराज नहीं है, ये कह रहे हैं आप?
ऐसी कोई बात नहीं है।
हम्म।
बातों बातों के दरमियान में कहीं से कोई इस तरह का बात उभर करके सामने नहीं आई है।
हम्म।
जो भी बात आ रही है सामने वो सिर्फ अफवाह है।
एक आखिरी सवाल है Ritlal Yadav जी, मुझे याद है कि जब Shahabuddin जिंदा थे तो दानापुर आए थे ओसामा एक शादी में, आपकी लंबी बातचीत हुई थी। एक केमिस्ट्री आपकी और ओसामा के बीच पहले से शुरू से रही है। आप आज सिवान गए, उनका हौसला अफजाई अफजाई किया, क्या आने वाले वक्त में ओसामा जो हैं वो सियासत करेंगे आरजेडी की तरफ से, ऐसी कोई बातचीत?
देखिए, केमिस्ट्री उनके साथ नहीं थी हमारा, उनके पिताजी के साथ था।
हम्म।
बहुत कम दिन का मुलाकात था, 20 से 25 दिन का मुलाकात था इतनी बड़ी उम्र में हमारा।
हम्म। हम्म।
लेकिन उतने दिन में जितना हम उनको पहचान सके, जो उनके द्वारा हमें कुछ सीखने के लिए मिला, हम समझते हैं काफी है। वो क्रिमिनल थे, साथ में स्वाभिमानी थे, अभिमानी नहीं थे और प्रकांड विद्वान भी थे। हम नहीं समझते हैं कि आज के डेट में जो भी हमारे राज्य के एमपी लोग हैं उन्हें इतिहास जानकारी होगा 75 से 80 कंट्री का,
हम्म।
कम से कम 75 से 80 देश का भी वह जानते थे विषय में।
हम्म।
हाँ, कम से कम 17-18 भाषा का प्रयोग करते थे अपने जुबान से बोलने का।
अच्छा। हम्म।
हमने उनके साथ 15-20 दिन भागलपुर जेल में जो बिताया, उन्हीं के माध्यम से जानकारी लिए और जानकारी हुई हमें और कुछ उनसे प्रेरणा भी मिला हमको।
हम्म। हम्म। चलिए Ritlal Yadav ji, news4Nation से बातचीत करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।